स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था PHERETIMA POSTHUMA की आहार नाल के बारे में और आज हम पढ़ेंगे आ, इसकी PHYSIOLOGY जो है, DIGESTION कैसे होता है और इसका फूड क्या है, फीडिंग मैकेनिज्म क्या है। एक बार पहले आहार नाल को रिवाइज कर लें कि इसकी जो आहार नाल होती है वो कंप्लीट आहार नाल होती है और पूरी लंबाई में फैली हुई रहती है। इसमें मुख जो है वो अगले सिरे पर होता है और पिछले सिरे पर जो है वो एनस होती है। इसके, इसके अलावा इसमें मुख कोष्ठ होता है, ग्रसनी, ग्रसिका, पेशनी, आमाशय और आंत में विभक्त होता है। इसकी जो भोजन होता है, इसका फूड जो होता है, फूड क्या होता है, ये जो होता है ये ऑमनीवोर्स होता है, यानी कि ये सर्वाहारी होता है। ये जो है मृत कार्बनिक पदार्थ जो है इसका मुख्य भोजन होता है। ये मिट्टी के साथ में जो ह्यूमस है, मिट्टी है, उसके साथ के अंदर जो डिकेइंग मैटर्स हैं, जो मृत कार्बनिक पदार्थ हैं, वनस्पति है, इसको ये खाता है। ये लीव्स, ग्रास, सीड्स, जो स्मॉल प्रोटोजोन्स हैं, निमेटोड्स हैं, जो भी मिट्टी में पाए जाने वाले एनिमल्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, एल्गी, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो सॉइल के अंदर है, उन सबको ये प्रत्यक्ष रूप में खा लेता है। तो इस तरह से इसका जो फूड होता है वो मिट्टी और जो भी leaves, decaying matter, insect, algae सब कुछ खाता है, इसलिए ये कौन सा होता है, सर्वाहारी होता है। अब ये फूड ग्रहण कैसे करता है, ये फूड ग्रहण कैसे करता है कि ये इसकी जो फेरिंग्स होता है, जो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, इस, उसके पंपिंग एक्शन के कारण ये फूड जो है वो सकिंग एक्शन और पंपिंग एक्शन के कारण ये फेरिंग्स के ये फूड जो है वो ग्रहण करता है। ग्रसनी की पंपिंग क्रिया के द्वारा ये भोजन लेता है। ये पहले अपने मुख को मिट्टी में दबाता है और फिर ग्रसनी की भित्ति की जो संकुचनशील जो सकिंग एक्टिविटी है उसके द्वारा मिट्टी के कणों को बकल चैम्बर में खींच के ले आता है। इस एक्शन को और ज़्यादा एक्सेलरेट करता है, इसकी मदद करता है जो ग्रसनी में शरीर भित्ति तक फैले हुए जो इसके पेशीय डोरे होते हैं, जो मसल फाइबर्स होते हैं, उसकी क्रिया के द्वारा ग्रसनी जो है, फेरिंग्स जो है, जो बॉडी वॉल जो है वो उसको और ज़्यादा एक्सेलरेट कर देती है और ज़्यादा एक्टिव कर देती है और ये फूड जो है वो ग्रहण कर लेता है। तो इस तरह से इसका फूड जो है वो ऑमनीवोर्स होता है और फेरिंग्स की पंपिंग और सकिंग एक्शन से जो है ये फूड को ग्रहण करता है। अब आती है बारी PHYSIOLOGY OF DIGESTION, यानी पाचन की कार्यकी क्या होती है। इसमें जो एंजाइम्स रिलीज़ होते हैं, जो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स इसमें पाई जाती है, वो इस तरह से होते हैं कि जो ऑमनीवोर्स है उसकी जो फीडिंग हैबिट है, ऑमनीवोर्स सर्वाहारी, उसके सबको फूड को डाइजेस्ट कर लेती है।
जो इसने फ़ूड ग्रहण किया है, मिट्टी या पत्तियाँ या जो भी फ़ूड इसने ग्रहण किया है, ये पीछे की तरफ़ मूव करता है। यहाँ बकल चैम्बर में कोई डाइजेशन नहीं होता है। जो मिट्टी के कण हैं बकल चैम्बर में खींच लेता है और उसके बाद ये पीछे की तरफ़ चला जाता है। मुख बकल चैम्बर में कोई ग्लैंड नहीं होती है और वहाँ पे कोई पाचन नहीं होता है। जब यह ग्रसनी यानी फेरिंग्स के अधर संचालन कोष्ठ में, यानी जो नीचे, क्योंकि दो चैम्बर होते हैं फेरिंग्स में, अपर वाला जो है वो सैलिवरी चैम्बर होता है और लोअर वाला जो होता है वो कंडक्टिंग चैम्बर होता है। तो जो लोअर वाले चैम्बर से गुजरता है तो इसमें अपर चैम्बर से इसके अंदर सलाइवा मिल जाता है। सैलिवरी सिक्रीशन जो है सैलिवरी ग्लैंड सेल से वो इसके अंदर मिल जाता है। और सैलिवरी सिक्रीशन में क्या होता है, दो एंजाइम्स होते हैं, म्यूसिन एंड प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं। जो लार की जो ग्रसनी जो पुंज होता है उसमें जो क्रोमोफिल सेल्स होती है, ये क्रोमोफिल सेल्स जो है ये इस एंजाइम्स को रिलीज़ करती हैं। अब जो म्यूसिन होता है वो फूड को, जो खाना इसने खाया है उसको चिकना बना देता है, जिससे कि वो भोजन जो है वो आसानी से आगे पास हो सकता है। और दूसरे जो एंजाइम्स होते हैं, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स जो होते हैं वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं और जो प्रोटीन का पाचन करते हैं, पेप्टोन्स एंड प्रोटीएजेस के अंदर पाचन करते हैं। तो इस तरह से ग्रसनी में इसका पाचन होता है। इसके बाद ये फूड चला जाता है गिजर्ड के अंदर। गिजर्ड में किससे जाता है? ईसोफेगस के थ्रू, क्योंकि ईसोफेगस जो है उसमें कोई पाचन नहीं होता, वो सिंपली एक पैसेज होता है। जब फूड गिजर्ड में जाता है यानी पेशनी में जाता है तो पेशनी जो होती है वो पीसने की मशीन के जैसे कार्य करती है और वो उस फूड को बहुत बारीक से पीस देती है। फूड क्या है, सॉइल, मिट्टी जो भी इसने खाया उसको बहुत बारीकी से पीस देती है। इसमें इसकी कौन हेल्प करता है? जो पेशनी की जो पेशीय भित्तियाँ होती है, जो संकुचनशील गतियाँ और आंतरिक अंदर की तरफ जो क्यूटिकल लाइन होती है वो भोजन को पीसने में हेल्प करती है और उसको पूरी तरह से ग्राइंड कर देती है। उसके बाद फूड जाता है स्टमक के अंदर यानी आमाशय के अंदर जाता है। अब आमाशय की भित्ति में कैल्सीफेरस ग्लैंड्स पाई जाती हैं, कैल्शियम दर ग्रंथियाँ यानी कैल्सीफेरस ग्लैंड्स पाई जाती हैं, जो कि चाक के समान एक सीक्रीशन करती है और वो द्रव जो है वो भोजन में मिल जाता है और वो भोजन में मिल करके मिट्टी में होने वाले जो ह्यूमिक एसिड्स होते हैं उनको न्यूट्रल कर देता है, राइट। तो जो मिट्टी खाई है उसने, उसमें जो ह्यूमिक एसिड्स है उनको उदासीन कर देता है। मुख्य उसके बाद फूड जो है वो इंटेस्टाइन में जाता है और मुख्य जो तो इसका पाचन जो होता है वो इंटेस्टाइन में होता है।
अब इंटेस्टाइन की भित्तियाँ जो होती है, आ, जो है ग्लैंडुलर सेल्स जो होती है वो एंजाइम्स रिलीज करती है। कौन से? Pepsin, trypsin, amylase, lipase, cellulase, chitinase, ये सिक्रीट करती है। अब इनके फंक्शंस क्या क्या होते हैं? पेप्सिन जैसा हम जानते हैं, पेप्सिन जो है वो प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है प्रोटीजेस एंड पेप्टोन्स के अंदर। ट्रिप्सिन जो है इस ये जो ऊपर से प्रोटीन जो पेप्टोन्स एंड प्रोटियोजेस आए थे उसको एमिनो एसिड जो इस प्रोटीन की बेसिक यूनिट होती है उसमें चेंज कर देता है, उसमें डाइजेस्ट कर देता है। एमाइलेज एंजाइम जो होता है ये कार्बोहाइड्रेट पर एक्ट करता है और इसको मोनोसेकेराइड्स में चेंज कर देता है, यानी ग्लूकोज के अंदर चेंज कर देता है। लाइपेज एंजाइम जो होता है वो फैट को डाइजेस्ट करता है और ग्लिसरॉल और फैटी एसिड के अंदर चेंज कर देता है, जो इनकी बेसिक यूनिट्स होती हैं। सेल्यूलेज एंजाइम जो है वो सेल्यूलोज को पाचन करता है और उसको सेल्यू सेलुबाइज के अंदर चेंज, सेलुलोबियोज के अंदर चेंज कर देता है। काइटिनेज एंजाइम जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट जो काइटिन है फूड के अंदर उसको डाइजेस्ट करता है। तो एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। पेप्सिन और ट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन का पाचन करते हैं, एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, लाइपेज जो है वो फैट का पाचन करता है, सेलुलेज सेलुलोज को पाचन करते हैं और उसको चेंज कर देते हैं सेलुलोबियोज के अंदर। और काइटिनेज जो होता है वो जो फूड में काइटिन प्रेजेंट है उसका डाइजेशन करता है। और ये पूरा डाइजेशन जो है वो एक्स्ट्रा सेलुलर होता है, यानी बही कोशिकीय पाचन होता है, कोशिका के अंदर नहीं होता, कोशिका के बाहर होता है, जैसा कि सारे हायर एनिमल्स में होता है। डाइजेशन अकर्स कहाँ कहाँ पे हुआ? स्टमक में हुआ, और कंप्लीटेड कहाँ पर हो जाता है? इंटेस्टाइन के अंदर, जो प्री टिफ्लोसोलर रीजन होता है वहाँ पे पूरा पाचन जो है वो हो जाता है। पूरे पाचन के बाद जो भोजन है वो आगे की तरफ इंटेस्टाइन के टिफ्लोसोलर रीजन के अंदर जाता है। यहाँ पे पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है। डाइजेस्टेड फूड जो है वो किससे अवशोषित होते हैं? अवकोशिक कोशिकाओं द्वारा अवशोषण किए जाते हैं। और ये कहाँ होता है? इंटेस्टाइनल की जो विलाई होती है वो सरफेस एरिया बढ़ा देती है, और ख़ास करके टिफ्लोसोल, जो टिफ्लोसोलर रीजन है जो आंत का सबसे बड़ा भाग होता है, और ये फैला रहता है 27 खंड से शुरू होकर पीछे के 23 और 25 खंडों को छोड़ करके जो पार्ट होता है टिफ्लोसोलर रीजन, वहाँ पे इसका ऑब्जॉर्प्शन यानी कि अवशोषण होता है। एब्जॉर्ब फूड जो भी होता है वो वहाँ से पहुँच के रुधिर केशिकाओं में पहुँच जाता है और रुधिर केशिकाओं से ये पूसा बॉडी के टिश्यूज़ के अंदर पहुंचा दिया जाता है। सिलोमिक फ्लूइड जो होता है, जो सिलोम में पाया जाने वाला सिलोमिक फ्लूइड होता है, वो भी ट्रांसपोर्ट करने में, यानी कि जो पचा हुआ भोजन है उसको अंगों तक पहुंचाने में सहायता करता है।
जो अपचित भोजन होता है और जो मिट्टी होती है, जो वॉर्म कास्टिंग या क्रमिक क्षिप्तियाँ जिसको कहते हैं, वो जो लास्ट पार्ट में एनस होता है और जो पोस्ट टिफ्लोसोलर रीजन होता है, वहाँ पे कास्टिंग बनती है। यानी कि जो गुदा और वो गुदा द्वार से बाहर निकल जाती है। ये जो कास्टिंग होती है earthworm की स्मॉल एंड राउंड पैलेट्स या बॉल्स के रूप में जो है ये बाहर निकलती है। तो इस तरह से इसका जो एब्जॉर्प्शन है वो मेनली इंटेस्टाइन में होता है और इंटेस्टाइन में पाए जाने वाली जो टिफ्लोसोलर रीजन है वहाँ पे इसका एब्जॉर्प्शन एरिया जो है वो बढ़ जाता है। एब्जॉर्ब एरिया जो फूड है वो रुधिर केशिकाओं में पहुँच जाता है और सिलोमिक फ्लूइड जो है वो भी ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। जो पोस्ट टिफ्लोसोलर रीजन होता है वहाँ पे कास्टिंग होती है। That means जो वॉर्म की कास्टिंग होती है, मिट्टी जो होती है, जो भोजन उसने अपचा हुआ भोजन है वो क्षिप्तियों के रूप में कास्टिंग के फॉर्म में बाहर निकलता है और ये बनती है पोस्ट टिफ्लोसोलर रीजन के अंदर। PHERETIMA में जो निकलती है ये छोटे छोटे पैलेट्स के फॉर्म में बाहर निकलती है। इस तरह से इसमें जो है इसका पाचन होता है और इसका अवशोषण होता है और इसमें अपचित भोजन जो है वो बाहर निकल जाता है। आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे। Thank you.